एक लड़का जो लड़की को बच्पन से प्यार करता है पर उस लड़की ने हमेशा उसे मैनोपिलेटी किया इनकी लोज स्टोरी का अंद क्या होगा हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको ग्रेट एक्सपेक्टेशन ही 1998 की एक रोमेंटिक हॉलिवड मुवी एक्सपेक्टेशन करने वालो हूँ से बन कर दिया वो कहता है मेरे बारे में किसी को भी कुछ भी मत पता ना अगर तुमने बता दिया तो तुम्हें मैं मार डालूंगा फिन जब शान्त हुआ दो साथ मिनों से का इजाओ और मेरे लिए कुछ फूड वेगरा लेकर आओ वो एक क्रिमिनल है जो जेल से भाग च जरूरत थी फिन बहुत ही डर जाता और वैसे घर आ जाता बच्वन में उसके पैरेंस गुजर गए थे अब वो अपनी सिस्टर और सिस्टर के बॉइफ्रेंड के साथ रहता है सिस्टर के बॉइफ्रेंड ने उसे पूछा कि कुछ अलग लग रहा है क्या हुआ फिन को कुछ मेडिसिन भी लाई हुई थी क्रिमिनल फिन से गयता है कि मेरे साथ चलो क्योंकि उसे फिन की बोर्ट की जरूरत थी यह इसी बोर्ट पर बॉर्डर क्रॉस करकर मेक्सिको जाने वाले थे पर तब अचानक से बॉर्डर की पुलिस नहीं ने देख लिया यह क्रिमिनल जल्दी से बोर्ट से उतर जाता है और एक जगा पर जाकर रोक गया पुलिस ने फिन से बात की उससे पूछा तुम यहां कर क्या रहे हो फिन गयता है कि मैं ऐसे हैंग आउट कर रहा हूं तो पुलिस उसे लेकर जाकर उसे घर छोड़ देते हैं घर आने पर फिन अपनी सि इसी वज़े से उसका घर तहसनेस पड़ा हुआ था इसी का काम फिन और जो करने वाले थे जो घर में गया और फिन बाहर ही रूख गया वही गार्डन में फिन ने एक लड़की को नोटिस किया वो अचानक से वहां से चली भी गई थी जो घर में गया और उसके लिए पैसे रखे हुए थे कोई भी काम उसे नहीं करना पड़ा तो उस लेड़ी पर बहुत असता है घर आने पर फिन की सिस्टर को उसी लेड़ी का कॉल आया था वो लेड़ी फिन को अपनी ग्रैंड डॉर्टर के साथ खेलने के लिए बुला रही थी जो और फिन की सिस्टर दोनों बहुत ही खुश हो जाते हैं क्योंकि फिन को अच्छे बैस से मिलेंगे यही टीवी पर फिन देखता है कि वो क्रिमिनल पकड़ा जा चुका है अगली दिन फिन उस लेड़ी के पास गया इस लेड़ी का नाम था नोरा वहाँ पर वो नोरा की ग्रैंड डॉर्टर एस्टेल नोरा ने उसे इंकरेश किया वो एस्टेल का पोट्रेट बनाने के लिए उसे कहती है पोट्रेट बनाते हुए उससे पूछती है तुम्हें एस्टेल के बारे में क्या लगता है फिन कहता है कि वो बहुत ही ब्यूटिफुल है नोरा कहती है तुम अभी इसे उसे प्यार मे इसके बाद Finn और Stella जब नीचे आए तो घर में फाउंटन चल रहा था इसी फाउंटन से Stella पानी पीती है उसने Finn को भी ट्राय करने के लिए कहा Finn जब भी ट्राय कर रहा था तब इस्टेला उसे किस कर लेती है उसे बहुत अच्छा लगा इस मुवमेंट को कैप्चर करने के लिए घर जाकर उसकी पेंटिंग मनाता है इसके बाद एक दिन उसकी सिस्टर उसे छोड़ कर चली गई और कभी भी वापस ने आई सिस्टर के बॉइफ्रेंड ने हमेशा Finn का खैल रखा उन्होंने सिस्टर के बारे में बाद में कभी भी बात नहीं की Finn और Estella एक साथ घुल मिलने लग गए थे इसी तरीके से ये दोनों बड़े हो गए एक दिन Estella को पार्टी में जाना था पर नोरा उसे मना कर रही थी क्योंकि पार्टी होने की बाद उसे वापस लाने के लिए कोई भी नहीं था Finn कहता है मैं उसके साथ जा सकता हो Estella को एस सही नहीं लगता पर वहाँ जाने का उसका यही आप्शन था इस पार्टी के लिए Finn बहुत ही एक्साइटेड हो गया अच्छा सा सोट वेगरा पहन कर जब वो इस पार्टी में पहुचा तो गेसलिस में उसका नाम नहीं है Estella ने जान बुझ कर किया था पर वो पार्टी में बोर हो चुगी थी तो बाहर आकर Finn से मिलती है कहती है मुझे कही लेकर चलो Finn फिर उसे अपने घर लेकर आया Finn ने बनाए हुए सारे ड्राइंग्स उसने देखे जोसे बहुत या अच्छे लगे वो कहती है तुम्हें नियॉयॉक जाना चाहिए सारे आर्टीस होई जाते है अगर इस टाउन में रहे तो तुम्हारा कोई भी फ्यूचर नहीं रहेगा इन्हीं ड्राइंग्स में उसने अपने खुद की भी पेंटिंग नोटीस की वो इसमें बहुती ब्यूटिफुल लग रही थी उसके हेस भी अलग थे वो Finn से बुछती है क्या तुम्हें मेरे हेस इस तरीके से अच्छे लगते है Finn ने हाग कहा तो गहती है तुम्हें और क्या अच्छा लगता है वो उसके पास आगे Finn उसे टच करने लगता है एस चलाने उसे किस कर लिया तुरन बाद उससे वो दूर चली गई Finn कहता है कि हुआ क्या उसे लेट हो चुका था तो अब घर जाना था कुछ फ्रेंज में बोलकर यहां से वो चली जाती है वजबन से लेकर आज तक Finn को इसी तरीके से वो ठीट करती है कभी उसके बहुत ही करीब आगे तो बहुत दूर चली गई एक दिन जब Finn Estella से मिलने के लिए उसके घर अपर आया तो आसपास कही भी नहीं थी नोरा ने Finn से बात किये कहती है मेरी शादी में मेरा बॉइफ्रेंड मुझे छोड़ कर चला गया था वो ऐसा कर कैसे सकता था आदमे बहुत ही घटे आ होते है उन्हें उसके लिए भूगदना पड़ेगा मैंने जो गलती की Estella कभी भी नहीं करेगी उसने Finn को बताया कि अपनी Education के लिए श्विजर लैंड चली जा चुकी है चलाने Finn को इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं था Finn बहुत ही ज़ादा Heart Broken हो जाता है उसकी प्यारा से फेट चली गई थी अपने आपको उसने काम में डाल दिया Painting करना भी छोड़ दिया था वो गहता है अब मैं खुद को खड़ा करूंगा अच्छे से उसने Fishing विगरा सीखिए जैसे टाइम बिता गया वैसे वो emotionally stable था एक दिन अचानक से एक lawyer उसके पास आता है उसने उसे का मैरे employer ने तुम्हारी कुछ paintings देखी है वो तुम्हें New York बुलाना चाहता है तुम्हारा exhibition रखना चाहता है Fing को लगता है कि आदमी fake है इसा कुछ भी नहीं हो सकता पर उस lawyer ने उसे directly thousand dollars और flight ticket दे दिया Estelle आके जाने के बाद Fing ने paintings छोड़ दी थी और वो एक काम नहीं करना चाहता था पर थोड़ा सोचने के बाद इसके लिए ready हो जाता है उसे लगता है कि इस सब arrange करने वाले नोरा ही होगी तो उसे मिलने के लिए हो गया उसने उसे कहा कि मेरा New York में exhibition है Fing को पता था कि Estelle भी New York में ही है तो नोरा से भुचता है क्या वहाँ मुझे जाना चाहिए मेरा art exhibition है नोरा कहती है ऐसी opportunity बहुत ही कम ही मिलती है तो मैं ले लेना चाहिए अपने exhibition के लिए मुझे भी invite करना इसके बाद फिर फिन New York में पहुच गया फिन का exhibition तो है और उसके पास कोई भी painting नहीं थी वो painting करने के लिए डर रहा था वो सोच रहा था कि लोग उसके काम को judge करेंगे आर्ट gallery की manager से कहती है मुझे तुम्हें तुम्हें आर्टिस दिखता है तुम्हारे पास 8 weeks है इसमें कुछ तुम draw कर सकते हो या second option या New York में घूम लो जैसे आये थे वैसे वापस चले जाओ फिन को अपने आपको prove करना था तो चैलेंज हो accept कर लेता है जब उसने draw करने की कोशिश की तो पहले जिस तरीके से करता था वैसे फिर से करने लग गया फिन रियलाइस करता है कि उसके पास एक gift है कि उसने ignore किया था पर ये फिर से उसके पास वापस आ रहा है तो इस opportunity को जाने नहीं देगा एक जगा अपर उसने fountain का tap देखा जिस तरीके से पानी पीते हुए एस्टेल के साथ उसकी first कीस हुई थी उसी तरीके से यहाँ पानी पीने लग जाता है फिर से एस्टेल उसी के साथ पानी पीती है इतने सालों बाद ये फिर से मिले एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश थे एस्टेल ने फिन को कल एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया अगली दिन excited होकर फिन वहाँ पर पहुश गया एस्टेला फिन को अपने सब friends मिलवाती है पर इस friends में से एक उसका boyfriend था फिन को introduce करवाते होए एस्टेला ने का कि मेरा बच्पन का प्यार है बच्पन में वो मेरी ड्रॉइंग बनाया करता था एस्टेला आप चाहती है कि फिन उसकी फिर से ड्रॉइंग बनाया boyfriend ये सब चीज़े देखकर nervous हो गया था एक दिन ऐसे ही बिना वताय एस्टेल फिन के घर पर पहुश गई उसे उसकी portrait बनाने के लिए खहती है पर वो nude हो गई फिन भी उसकी बहुत सारी drawings बनाता है जितना टाइम में उसके साथ थी वो draw ही करता रहा एस्टेला को कुछ और काम था तो बिना कुछ बोले ही वहाँ से जा रही थी उसके पीछे भीचे भागा उसने पूछा तुम हमेचा मेरे साथ ऐसा करती क्यों हो क्या तुमें कुछ भी फील नहीं होता एस्टेला ने कहा कि बचपन से मुझे एक ही बात पता है इस सारा world मेरा enemy है उसे life में कुछ भी hope मिलने नहीं वाला फिन कहता है कि तुम अपने बारे में बहुत ही गलत सोचती हो तुम भी फील गरती हो, hopeful हो मैंने सारी चीज़े तुम में देखी है एस्टेला ने कहा कि मैं जैसी हूँ वैसे ही हूँ एस्टेला को इस सब चीज़े सही नहीं लगती उसे लगता है कि लोग कभी भी बदलते नहीं इसके बाद जब फिन घर पर था तो एस्टेला का boyfriend उसके पास आया उसने एस्टेला की new drawings वहाँ देखी वो गहता है एस्टेला मुझे जेलस कराने के लिए सब कुछ चीज़े कर रही है मैंने अब तक उसे शादी के लिए नहीं पूछा वो फिन से पूछता है तुम्हें क्या लगता है मुझे प्रपोस करना चाहिए फिन उसे हा कह देता है और कुछ भी बोल नहीं सकता था नेक्सिन में फिन को उसके एक्जिविशन के मैनेजर ने बुलाय हुआ था वो उसे बहुत ही बड़ा स्टूडियो देती है फिन भी एक्साइडेट था वो गहता है सारे नुई यॉक में मेरी पबलिसिटी होनी चाहिए हमेशा उसने इस वर्ल से कुछ भी मांगा नहीं था और अब उसे सब कुछ चाहिए था उसे लगता है नौरा ने एक की रीजन की वज़े से उसे नुई यॉक भेजा वो होगा कि वो एस्टेल की बरावरी का बन सके सकस्सूल हो सके एक दिन फिन और एस्टेल ये दोनों पार्क में आये होए थे इन्होंने बहुत सारी बाती की इसके बाद एस्टेला फिन से कहती है मेरे बॉइफ्रेंड ने मुझे प्रोपोस किया फिन इस बात से हर्ट हो जाता है पुछता है तुम ये सब जीजे मुझे क्यों बता रही हो वो गुस्सा था क्योंकि एस्टेला इसी तरीके से हमेशे उसे प्ले करती है एस्टेला कहती है मैं तुम्हारा ओपिनियन जानना चाहती हूँ फिन गुस्से में उसे कॉंग्रेचुलेशन कहे देता है रात में उसने रियलाइस किया कि उसे ऐसा उसे कहना नहीं चाहिए था वो इस तरीके से उसे जाने नहीं दे सकता हर जगा पर उसने उसे ढूंडा एस्टेला अपने बॉइफरेंड के साथ एक डेट पर गई हुई थी वही पर वो पहुँच गया बॉइफरेंड के सामने उसका हाथ पकड़ कर उसके साथ डांस करने लगता है फिर डारेक्ली अपने घर लेकर आया इस दोनों इंटिमेट हो गए रात में एस्टेला उसे दूर जाकर बेटी थी फिन बुच्छता है कि क्या हुआ वो कहती है मुझे नोरा से मिलकर आना पड़ेगा फिन कहता है कि मेरी एक्जिबिशन तक तुम वापस आ जाओगी एस्टेला कहती है मैं तुम्हारा एक्जिबिशन मिस नहीं कर सकती है इसके बाद बहुत दिन हो गये फिन का एस्टेला से कोई भी कॉंटेक नहीं हुआ एक्जिबिशन का डे आ जाता है यहाँ बर हर जगा वो एस्टेला को भूण रहा था वो बहुत ही डिस्टब हो गया तब जो ने आकर उसे सप्राइस किया फिन सप्राइस हो था और फिर भी एस्टेला की वज़े से वो डिस्टब था यहाँ इस पार्टी में जो सबसे मिलता है जो के कबड़े फिन को अच्छे नहीं लगे जो बहुत ही प्राउट थे वो सबसे कह रहे थे कि फिन बहुत यह चोटी से टाउन से है फिन कहता है कि इसे रहने दो पर जो मानता नहीं तो इस बात पर फिन डारेटली उस पर चिला पड़ा फिन को जो लगता है यह जो ने रियलाइस किया वो वेचारे हार प्रोकन थे फिन उनके पीछे गया पर वो कहते है जो भी तुमें सक्सेस मिला है यह तुम डिजर्व करते हो इसके बाद हो यहाँ से चले गए फिन का एक्जिविशन बहुत ही सक्सेस्फुल था उसकी सारी पेंटिंग सोल्ड होके वो मिलिनियर बन चुका था वो हमसे कहता है कि मैंने सब कुछ तो पा लिया पर फिर भी मेरे पास कुछ भी नहीं था जिन लोगों से मैं प्यार करता था उन्हें मैंने हर्ट कर दिया राद में वो फिर एस्टेला के घर पर पहुँझ गया बाहर खेड़की पर उसे उसके शैडो देखी वो चिलाता है कि देखो अब मैं अमिर बन गया क्या तुम्हें यहीं नहीं चाहिए था मुझे में जो भी स्पेशल है इस सब कुछ तुम्हारी वज़े से है वो फिर उपर आ जाता है खिड़के में एस्टेल नहीं तो नोरा थी फिन ने बुझा कि एस्टेल लगा है नोरा ने का कि उसके शादी होगी नोरा ने फिर उससे सब कुछ रियालिटी बताए वो कहती है कि आदमें को किस तरीकी से ट्रीट करना है किस तरीकी से मैनुबलेट हो करें यही डेनी में बज़पन से एस्टेल को दे रही थी तुम सिर्फ उसके लिए प्रैक्टिस थे मैने तुम्हें वान किया था कि उससे प्यार मत करना वो तुम्हारा दिल ही तोड़ेगी जब तुम नियॉक में आए तब उसका बॉइफरेंड उससे कमिट नहीं कर रहा था तुम्हारे साथ रिलेशन्चिप का प्रिटेंड करने के बाद उसके बॉइफरेंड को उसकी गलती रिलाइस हुए मैरेज करने के लिए भी उसने सिर्फ तुम्हें यूज किया फिन को इस सब सुनकर बहुत दर्द हुआ वो नोरा के पास आता है उसका हाथ उसने अपने दिल पर रखने के लिए कहा वो गहता है अब मेरा दिल तूट चुका है जिस तरीके से नोरा का फियांस उसे छोड़ कर गया था उस हार्ट ब्रेक में वो पागल हो की उसी तरीके से फिन का भी हार्ट ब्रेक हुआ है नोरा ने अपनी गलती रिलाइस की उसे बहुत बुरा लगा पर अब बहुत ही जादा लेट हो चुका था स्टेल अपने हस्बंड के साथ एक अलग कंट्रे में चली जाती है आज राज जब फिन अपने घर पर आया तो नीचे कुछ लोग एक आदमी का वेट कर रहे थे इनकी बातों से उसे पता चला कि उस आदमी को मार डालेंगे एक आदमी बिल्डिंग में चूप रहा था तो फिन ने उसे अपने घर में आने के लिए कहा हम देखते हैं कि आदमी वही क्रिमिनल है जिसे बच्पन में फिन ने हिल्प की थी फिन उसे फर्सली पहचान नहीं पाता फिन से बात करने के बाद सक्से जानने के बाद एक क्रिमिनल उस पर बहुत ही ज़ादा प्राउड था फिन ने अभी भी उसे पहचान नहीं था तो एक क्रिमिनल बच्पन में उसने फिन को जिस तरीके से पकड़ा था उसी तरीके से फिर से पकड़ लेता है फिन ने उसकी आखोसे उसे पहचान लिया फिन आज भी उससे बहुत डर रहा था वो उसे जाने के लिए कहता है क्रिमिनल ने गा मैंने बुलिस को कॉल किया है थोड़े टाइम में यहां से मैं चला जाऊंगा क्रिमिनल ने सारी पेंटिंग्स देखी उसमें फिन ने उसकी भी एक पेंटिंग बनाए हुई थी वो गहता है तुम कितने बड़े हो चुके हो मैं तुम पर बहुत ही प्राउड हूँ जब वो जा रहा था तो उसने कहा कि लॉयर ने बहुत अच्छा काम किया यह उसी लॉयर के बारे में बात कर रहा था जिसकी वज़े से फिन आज यहा है फिन को क्लियर हो जाता है कि इसी क्रिमिनल ने उसे सारे बेशे दिये थे वो फिर उसके साथ क्या गहता है हम पीचे के दरवाजी से निकल जगते है क्रिमिनल गहता है कि हम में पैरिश जाने वाला हूँ वहाँ की लटकिया, वहाँ के नजारे बहुत यह अच्छे है वो जाने के लिए एक साटरेर था यह चलते जलते स्टेशन पर आये पर जो लोग क्रिमिनल को ढूंड रहे थे वो भी वहाँ पर भोज गये थे यह जल्दी से ट्रेन में चड़ जाते है क्रिमिनल कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना चाहिए हम दोनों बहुत एंजाई करेंगे पर तब ही हम देखते हैं जो लोग इसे ढूंड रहे थे यह ट्रेन में भी चड़ चुके थे हमेशा तुम आर्टिस की लाइफ जीना इसका मतलब है फिन का सारा आर्ट एक क्रिमिनल नहीं बाय किया था एक इलीगल वैसे अपने सारे पैसे उसने फिन को दे दिया फिन की बच्पन की ड्राइंग बुक आज भी क्रिमिनल के पास थे उसे पता था कि बहुत अच्छा ड्राइंग करता है उसने फिन का टैलेंड पच्पन में पहचान लिया था फिन को बहुत बुरा लगा उसी के बास क्रिमिनल की डेथ हो गई आज फिन का सबसे बड़ा हार्ट रेक हुआ था पर उसी ये भी पता चला कि लाइफ ने उसे और एक चांस दिया है पर क्रिमिनल चाहता था कि फिन हमेज़ा खुश रहे वो उस पर प्राउड था फिर इसके बाद फिन अपने घर पर जाता है जोग को उसने हट किया था उसके पास फिर से वापस जाकर अपनी रिलेशनशिप सुधार लेता है जो पर भी अफिन की कोई भी रिस्पॉंसिबिलीटी नहीं तो उसने भी अपनी न्यू फैमिली क्रियेट कर ली है वो भी खुश था इसके बाद फिन पैरिस चला गया था बहुत सालों बाद जब फिर से अपने टाउन में वापस आया तो फिर से नोरा का हाउस देखने के लिए जाता है उसकी अपडेट हो चुकी थी इस जगह आपर कुछ और बनने वाला था जेस गार्डन में एस्टेल उसे फर्स टाइम मिली थी उसी पर उसे याद करता है पर तभी एक छोटी से लड़की वाँ खेल रही थी उसी का पीछा उसने किया वो एक्चुल में एस्टेल की बेटी है एस्टेल भी इस घर को लास्ट टाइम देखने के लिए आय हुई थी फिन को पता चलता है कि एस्टेल का अब डिवास हो चुका है एस्टेल फिन से मिलकर खुश थी फिन अब और भी फेमस आर्टीस बन चुका है उससे कहती है आज कल में तुम्हारे बारे में बहुत सोच रही थी उसने उसके साथ जो भी किया इस सारी चीज़े उसे रिग्रेट कर दिया वो बुशती है क्या तुम मुझे कभी माफ कर सकते हो फिन कहता है क्या तुम मुझे जानती नहीं वो हमेशा उससे प्यार करता रहा है वो कभे भी उस पर गुसा नहीं हो सकता इन दोनों ने एक दूसरी का हाथ थाम लिया अब ये फर्स टाइम रियालिटी में एक साथ थे इसके पीचे और कोई प्लान नहीं था यही बड़े मुवी एंड हो जाती है एस्टेल एक फॉल्टी गारेक्टर थी वर फिन ने उससे हमेशा बहुत प्यार किया धोका होने के बाद भी फिन फाइनली उसे माफ कर ही देता है एस्टेल जैसी भी हो ये फिन के लिए कम्प्लीट है ये स्टोरी जब वो बता रहा था तो उसे लगता है कि उसका एस्टेल के लिए प्यार यही इनफ है उसे प्यार करे या नहीं फाइनली अपने प्यार की चर्णी में उसे एक राहत मिली इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविस लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए और बिल नोटिवेशन आइकोन दमने मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूग के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया